Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपकी Honor 8a में यदि इसके चार्जिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आती है, जैसे इसका चार्जिंग बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है, तो हम इस प्रॉब्लम को किस तरीके से सोल्व कर सकते हैं। दोस्तों, मेरा आज थोड़ा गला ख़राब है, थोड़ा बोलने में दिक्कत हो सकती है, लेकिन मैं आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा कि हमें <coughs> ठीक है, इसमें जो चार्जिंग की सप्लाई है वो हमारे किन कंपोनेंट से होते हुए हमारी कौन सी आईसी में जाती है, इन सभी को मैं कंप्लीट एक्सप्लेन करूंगा। तो दोस्तों, हम यहाँ पर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि एक बार इस वीडियो को पूरा अच्छे से देख ले, समझ ले और उसके बाद ही अपने मोबाइल में वर्क करें, क्योंकि अगर आपने गलत जगह जंपर लगा दिया तो फिर शॉर्टिंग की कंडीशन आ सकती है, तो फिर आपका काम ज़्यादा हो जाएगा। तो दोस्तों, हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हैं ये है हमारे इसका चार्जर सॉकेट। तो दोस्तों सबसे पहले हमारे इसकी चार्जिंग सप्लाई को हम समझ लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमारी चार्जिंग की सप्लाई है वो हमारे यहाँ पर जो चार्जर सॉकेट का ये वाला पॉइंट है, इस पर हमारी इसकी सप्लाई आ जाती है। ठीक है, तो दोस्तों उसके बाद हमारी सप्लाई कहाँ पर जाती है, उसके बाद दोस्तों हमारी इसकी जो सप्लाई है वो हमारे यहाँ पर इसके फ्रंट साइड में आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारी इसकी ओ वी पी आई सी लगी है, उसके पास में ये वाली इसकी O V P I C है। और ओ वी पी का मतलब क्या होता है वो मैं आपको बताऊं। सबसे पहले यहाँ पर इस कैपेसिटर में हमारी इसकी सप्लाई आती है, उसके बाद हमारी इस ओ वी पी आई सी के अंदर जाती है। ओ वी पी का मतलब होता है ओ वी पी, ओ वी पी का मतलब होता है ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन। मतलब हमारे चार्जर सॉकेट से अगर इसके अंदर ज़्यादा वोल्टेज आता है तो ये आईसी शॉर्ट हो जाती है, जिससे हमारा आगे का सर्किट डैमेज होने से बच जाता है। ठीक है, ये एक तरह से जिस तरीके से हमारे घरों में फ्यूज़ होता है उसी तरीके से हमारे इस ये काम करती है। ठीक है, तो उसके बाद दोस्तों ये आईसी वापस आउटपुट देती है हमारे यहाँ पर इस वाले डायोड पर। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं ये डायोड लगा है, इस वाले डायोड पर आउटपुट देती है। अगर दोस्तों आपको यहाँ पर वोल्टेज नहीं मिलता है तो आप यहाँ से लेकर आप यहाँ तक जंपर भी कर सकते हो, जिससे हमारी आईसी बाईपास हो जाएगी। ठीक है, और उसके बाद हमारी इसकी सप्लाई कहाँ पर जाती है, उसके बाद दोस्तों हमारी इसकी सप्लाई हमारा जो सीसी बोर्ड का जो ये वाला कनेक्टर है, इस कनेक्टर के यहाँ पर ये दो पिने हैं, इधर ये दो पिन और ऊपर की तरफ जो ये दो पिन है, इनमें हमारी इसकी सप्लाई आ जाती है। ठीक है, और इसके बाद जाती है दोस्तों वापस हमारे जो मेन बोर्ड है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेन बोर्ड है, इस मेन बोर्ड के यहाँ पर देख सकते हैं जो इसी तरीके से यहाँ पर जो ये दो वाले दो पिने हैं। ठीक है, यहाँ पर हमारी इसकी दो सप्लाई आती है चार्जिंग की। ठीक है, और यहाँ से जाती है दोस्तों हमारे यहाँ पर इसके ऊपर की तरफ एक टेस्ट पॉइंट आपको दिखाई दे रहा होगा, इस टेस्ट पॉइंट में आती है और वापस एक टेस्ट पॉइंट यहाँ ऊपर की तरफ और है। ठीक है, इस वाले टेस्ट पॉइंट में हमारी इसकी चार्जिंग की सप्लाई आती है। उसके बाद कहाँ पर जाती है, उसके बाद जाती है दोस्तों हमारे यहाँ पर इसके पीछे की तरफ, ठीक है, पीछे की तरफ आप देख सकते हैं ये वाली इसकी सिम ट्रे लगी है और सिम ट्रे के ठीक नीचे की तरफ, ठीक है, ठीक नीचे की तरफ आपको ये वाला कैपेसिटर दिखाई दे रहा होगा। यहाँ से आए इस वाले कैपेसिटर के अंदर हमारी इसकी सप्लाई आती है। तो दोस्तों यहाँ तक आपको चेक कर लेना है कि आपके जो चार्जर सॉकेट पर वोल्टेज मिलता है वो सेम वोल्टेज आपको यहाँ पर मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, ठीक है। और उसके बाद हमारी इसकी सप्लाई हमारे इस आईसी के इस वाले पॉइंट पर हमारी इसकी सप्लाई आ जाती है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं जो एक नंबर पिन है इस पर हमारी इसकी सप्लाई आती है। तो दोस्तों यहाँ तक जो सप्लाई आती है उसको हम कहते हैं वी बस की सप्लाई। और उसके बाद जैसे ही इस आईसी के अंदर ये वोल्टेज जाता है तो ये आईसी वी बेट के वोल्टेज को बनाती है। वी बेट, वी बेट का मतलब होता है वोल्टेज बैटरी, ठीक है। बैटरी के लिए जो वोल्टेज होता है वो आईसी, ये आईसी बनाती है। और उसके बाद में जो ये वाला वोल्टेज होता है वो तीन पॉइंट सात से लेकर चार पॉइंट दो के बीच होता है। कितना होता है? तीन पॉइंट सात से लेकर चार पॉइंट दो के बीच। और जो यहाँ पर वोल्टेज आता है वो वोल्टेज आता है पाँच वोल्ट के करीब, ठीक है, पाँच वोल्ट के करीब आता है। और उसके बाद दोस्तों ये आईसी वापस आउटपुट देती है हमारे इस वाले पॉइंट से, जो तीन नंबर पॉइंट है यहाँ से आउटपुट निकालती है। और उसके बाद यहाँ से आउटपुट सीधा हमारे यहाँ पर इसके देख सकते हैं, मैं आपको अच्छे से दिखाने की कोशिश करूँगा। ये देखिए यहाँ से इसका सप्लाई निकलती है वापस इस वाले कैपेसिटर के अंदर, ठीक है। यहाँ पर देख सीपीयू के नीचे की तरफ जो ये कैपेसिटर है इस वाले कैपेसिटर के अंदर इसकी सप्लाई आती है। उसके बाद नीचे की तरफ जो ये डायोड है इस डायोड के अंदर आती है और इस डायोड के बाद सीधा हमारी बैटरी कनेक्टर पर चली जाती है, ठीक है। बैटरी कनेक्टर पर आप देख सकते हैं जो ये वाला पॉइंट है उस पर हमारी इसकी सप्लाई आती है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है और इसका जो टेस्ट पॉइंट है वो हमारे ये वाले हैं, ठीक है। यहाँ से ये देखो ये जो दो टेस्ट पॉइंट है ये हमारे बैटरी कनेक्टर के हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है। देखो ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, आपको पहले यहाँ पर चेक कर लेना कि यहाँ पर आपका वोल्टेज पहुँच रहा है या नहीं पहुँच रहा है। अगर यहाँ पर वोल्टेज पहुँच रहा है उसके बाद आप इस कैपेसिटर पर चेक कर लीजिए कि ये आईसी वापस आउटपुट दे रही है या नहीं दे रही है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप चेक कर सकते हैं कि आपकी चार्जिंग की सप्लाई कहाँ पर पहुँच रही है और कहाँ पर नहीं पहुँच रही है। तो दोस्तों इस आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और दोस्तों इसके बाद भी अगर आपका कुछ डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं आप लोगों के लिए एक पर्टिकुलर वीडियो और बना दूंगा। अगर आपको इसमें चार्जिंग से रिलेटेड और कोई प्रॉब्लम आती है, जैसे इसी को चेक करने के बाद भी अगर चार्ज नहीं हो रहा है तो उसके बाद हमें किस स्टेप को फॉलो करना है, ये हो गई इसकी बेसिक लेवल। और अगर इसका एडवांस लेवल में भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।